प्रिय छात्र, एजुकेशन पॉइंट BHG में आपका स्वागत है। आज हम लोग 8.4 का दूसरा प्रश्न हल करेंगे। पहला प्रश्न हल कर चुके हैं इससे पहले वाले वीडियो में, इसलिए दूसरा प्रश्न हल करेंगे। दूसरा प्रश्न पढ़ लेते हैं। कोण ए के अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपातों को सेक ए के पदों में लिखिए। ये अन्य सभी का क्या अर्थ हुआ? अब आप जानते हैं कि यहाँ देखिए sine theta, cos theta, tan theta, cot theta, sec theta, cosec theta, ये छह अनुपात है, त्रिकोणमितीय अनुपात इसको बोलते हैं। सेक के पदों में, ये तो सेक खुद है ही, सेक को छोड़कर, इस सेक को छोड़कर ये जो पांचों है sine theta, cos theta, tan theta, cot theta और कोसेक थीटा, इस पांचों को सेक के पदों में व्यक्त करना है, यानी इसको छोड़कर, इसीलिए लिखा हुआ है अन्य सभी त्रिकोणमितीय अनुपात को सेक ए के पदों में व्यक्त कीजिए। थीटा के जगह पर ए भी लिख सकते हैं। अब आप देखिए, हम सबसे पहले साइन थीटा को सेक के पदों में व्यक्त करते हैं। कैसे करेंगे? सबसे पहले हम यहाँ लिख लेते हैं साइन थीटा। अब देखिए, इससे पहले वाले वीडियो में मैं बता चुका हूँ साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या होता है। साइन स्क्वायर थीटा बराबर, साइन स्क्वायर थीटा बराबर कल एक वीडियो बनाए हुए थे, उस वीडियो में हम बताए थे साइन स्क्वायर थीटा बराबर होता है one minus cos square theta. यहाँ देखिए साइन स्क्वायर रहता तब ऐसा होता है, लेकिन यदि यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो इसके ऊपर रूट हो जाएगा। समझिए इस बात को, साइन स्क्वायर थीटा बराबर one minus cos square theta होता है, यदि स्क्वायर हटाएंगे तो इसमें रूट हो जाएगा। अब आप देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, हमको इसे तो सेक के पदों में व्यक्त करना है, तो सेक तो अभी हुआ नहीं, तो क्या करेंगे, यह वन तो वन ही रहेगा। अब एक फार्मूला होता है, आपको याद, याद कीजिए, हम एक बताए हुए थे फार्मूला, कोस थीटा। यहाँ देखिए कोस थीटा बराबर एक बटा सेक थीटा है, स्क्वायर है तो इसके ऊपर स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा एक बटे सेक स्क्वायर थीटा। अब यहाँ देखिए, यहाँ बटे में कुछ नहीं है तो एक है, तो हम यहाँ पर इसका भिन्न का घटाव कर देंगे। एक और सेक स्क्वायर थीटा का एलसीएम यदि लेंगे तो यहाँ हो जाएगा सेक स्क्वायर थीटा।
एक से सेक स्क्वायर थीटा में भाग देंगे तो सेक स्क्वायर थीटा ही होगा, और उस सेक स्क्वायर थीटा को ऊपर वाले से गुना करेंगे तो सेक स्क्वायर थीटा होगा। सेक स्क्वायर थीटा माइनस, अब सेक स्क्वायर से थीटा से सेक स्क्वायर थीटा में भाग देंगे तो वहाँ पर एक होगा, एक गुना एक, एक हो गया। अब यहाँ देखिए यह रूट जो है ऊपर में भी है और नीचे में भी है, तो नीचे में एक ही सेक स्क्वायर थीटा है, तो सेक पर यदि रूट देंगे तो यह इसका स्क्वायर खत्म हो जाएगा, तो सिर्फ ये रूट ऊपर में बच जाएगा। तो इसलिए हम यहाँ पर ऐसे लिख सकते हैं root under sec square theta minus a, यहाँ हो जाएगा सेक थीटा। देखिए साइन थीटा को सेक के पदों में व्यक्त कर दिए। अब यहाँ देखिए साइन को बदल दिए, अब आगे हमें किसको बदलना है, कोस थीटा को। अब देखिए थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक क्या हो गया, यहाँ पे हम थीटा लिख दिए, यहाँ पे कोण ए है, तो इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है, आप थीटा के जगह पर ए भी लिख सकते हैं। चलिए साइन का तो हो गया, अब हमें कोस का बदलना है। अब यहाँ पे हम लिखते हैं कोस ए, कोस ए बराबर क्या होता है, कोस ए वाला तो डायरेक्ट फार्मूला है, कोस को सेक के रूप में बदलना है तो कोस का तो डायरेक्ट फार्मूला है एक बटा सेक थीटा, यह एक ही बार में हो गया एक बटे सेक थीटा, एक ही बार में कंप्लीट हो गया। अब ये दो तो साइन को बदल दिए सेक के पदों में, कोस को भी बदल दिए सेक के पदों में, अब टेन को बदलना है तो फिर लिखेंगे टेन ए बराबर। अब देखिए एक फार्मूला है, हम कल बताए हुए थे सूत्र में, यहाँ ध्यान से देखिए सूत्र वाले लिस्ट में आप देख लेंगे, टेन स्क्वायर थीटा बराबर sec square theta minus one. यदि स्क्वायर हटाएंगे तो इसके ऊपर क्या हो जाएगा, रूट हो जाएगा। तो टेन ए बराबर हो गया sec square A minus one, इस पर स्क्वायर था, ये स्क्वायर हटाएंगे तो इस पर अंडर रूट हो जाएगा। ये एक ही बार में इसका फार्मूला ही होता है। यहाँ पर ए होना चाहिए था क्योंकि यहाँ ए लिखे हैं तो यहाँ भी ए ही होगा। चलिए साइन कोस टेन हो गया। अब कोट को बदलना है, कोट ए, कोट ए को बदलेंगे, कोट ए बराबर सूत्र क्या होता है, सूत्र तो आपको याद होगा, बताइए क्या होगा। कोट ए बराबर एक बटे टेन ए होगा, ठीक। अभी यहाँ देखिए टेन ए बराबर यह सूत्र होता है क्योंकि यहाँ पे टेन स्क्वायर वाला आपको याद होगा, स्क्वायर हटाए तो रूट हो गया। तो जब टेन ए बराबर ये हुआ तो यहाँ टेन के जगह पे इसको लिख सकते हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे एक बटे sec square A minus one under root.
अब देखिए कोट ए बराबर हो गया। अब इस चारों को तो हम सेक के पदों में व्यक्त कर चुके हैं। अब हमें कोसेक थीटा को बदलना है सेक के पदों में। ये कैसे बदलाएगा? अब यहाँ पर जगह कम है इसलिए हम इसे दूसरे पेज पर बना रहे हैं। यहाँ देखिए कोसेक ए को बदलना है हमें सेक ए के पदों में, तो कोसेक थीटा बराबर होता है एक बटा साइन थीटा, तो एक बटा साइन ए हो गया। अब यहाँ पर एक बटे साइन, ये जो साइन है इससे पहले हम साइन को बदले हुए थे सेक के पदों में, तो कैसे बदले थे? तो साइन ए बराबर हो जाएगा one minus cos square A under root. देखिए ध्यान से, ऐसा मैं बदल चुका, यहाँ पे देखिए साइन थीटा बराबर मैं बदला हूँ ना, तो साइन थीटा बराबर यहाँ स्क्वायर हटा इस पर रूट हुआ था, यही चीज़ को हम वहाँ पर रख दिए हैं। अब आप देखिए हमें तो सेक के पदों में इसे व्यक्त करना है, तो यहाँ बटे में एक लिख देंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, ओ सॉरी इसी को लिखना था ना, अंडर रूट करेंगे one minus cos square theta की जगह पर लिखेंगे एक बटे सेक स्क्वायर ए। ये लाइन एक्स्ट्रा हो गया, नहीं देना था। अब देखिए यहाँ पर क्या करेंगे, यह एक तो अंश है इसलिए एक ऊपर ही रहेगा, यहाँ पर बटे में कुछ नहीं है तो एक दे देंगे। समझिए इस चीज़ को, यहाँ पर अभी रूट है तो रूट के साथ में देंगे एक और सेक स्क्वायर ए का एलसीएम जो है सेक स्क्वायर ए होगा। एक से सेक स्क्वायर ए में भाग देंगे तो सेक स्क्वायर ए होगा, और सेक स्क्वायर ए को एक से ऊपर वाले यानी अंश से गुना करेंगे तो सेक स्क्वायर ए माइनस, अब सेक स्क्वायर से सेक स्क्वायर में भाग देंगे तो एक, एक गुना एक, एक हो गया। देखिए यहाँ अब यह रूट ऊपर नीचे दोनों पर है, तो रूट है तो ये रूट क्या होगा, रूट दोनों पर है ना, तो दोनों पर देंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, वन, इस पे रूट दे देते हैं sec square A minus one, इसके ऊपर यहाँ बटे में जो सेक है इस पर ये रूट आएगा तो स्क्वायर हट जाएगा, तो सेक ए हो गया। अब क्या होगा, इसको पलट देंगे, क्या करेंगे, इसको पलट देंगे, समझिए इस चीज़ को। तो यहाँ लिख देते हैं फिर से कोसेक ए बराबर वन बट root under sec square A minus one into sec A. तो इसको यदि पलटेंगे गुना करेंगे तो हो जाएगा सेक ए बटे Root under sec square A minus one, ये हो गया। कोसेक को सेक के पदों में व्यक्त कर दिया। तो इस, इस तरह के जो प्रश्न है आप दो चार बार बनाएंगे तभी बनेगा। फर्स्ट टाइम में आपको यह भारी लगेगा। अब भारी लगने का कारण भी क्या है कि आप यदि सूत्र याद नहीं करेंगे, हर स्टेप में सूत्र का उपयोग होता है, बिना सूत्र याद किए आपसे प्रश्न हल नहीं होगा। एक बार ध्यान से देख लीजिए, नोट कर लीजिए। हमें उम्मीद है आपको यह प्रश्न समझ में आया होगा। एक दो बार अभ्यास कीजिए। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर कर बताइए। और आप यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हमारे वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।